नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। भाई भाई को डर लग रहा है। जी हां, भाई से भाई को डर लग रहा है, छोटे भाई को बड़े भाई से डर लग रहा है। हम बात कर रहे हैं chirag paswan और सांसद prince raj की। chirag paswan से डर लग रहा है सांसद prince raj को। आपको बताएं कि सियासी दुश्मनी इनके बीच है, अदावत है, और इस बीच जो prince raj जो अलग हो चुके हैं अपने बड़े भाई chirag paswan से। chirag paswan दरअसल एलजेपी रामविलास के सांसद हैं पार्टी के, और prince raj जो है वो एलजेपी अलग जो दूसरी पार्टी बनी है उनके चाचा की, उसमें शामिल हैं। तो prince raj ने बड़ा आरोप लगाया है chirag paswan पर। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। और उन्हें शायद, शायद जो सांसद हैं prince raj जो छोटे भाई, उन्हें अपने बड़े भैया से डर लग रहा है। उनके ट्वीट को पढ़ेंगे तो शायद आपको इस भावना से अवगत होंगे आप। तो आपको बताएं कि उन्होंने जो ट्वीट किया है prince raj ने, क्या कुछ लिखा है। prince raj ने लिखा है, माननीय chirag paswan के छात्र अध्यक्ष सीमंत मीणाल उर्फ प्रिंस पासवान, पिता धनंजय कुमार उर्फ मीणाल पासवान और उनके सात आठ साथी के द्वारा आज रात तकरीबन बारह बजे शराब के नशे में श्री साई हॉस्पिटल कंकड़बाग में हंगामा किया, जहां हमारी माताजी का इलाज पिछले दो दिनों से चल रहा है। ये ट्वीट लिखा उन्होंने। उसके आगे वो लिखते हैं, हमारे अंगरक्षक के द्वारा रोके जाने पर उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया और कहा कि हम chirag paswan के आदमी हैं। यहाँ पढ़ेंगे आप, फिर से एक बार पढ़ता हूँ, हम chirag paswan के आदमी हैं, prince raj ऐसा लिख रहे हैं। और उसके आगे वो लिखते हैं, अस्पताल के नर्स के द्वारा के साथ गाली गलौज किया गया। माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी से इस मा-, इसमें जांच की मांग करता हूं, सीसीटीवी फुटेज निकलवाया जाए। तो chirag paswan के खिलाफ बड़ी शिकायत कर दी है prince raj ने सीएम नीतीश कुमार से और कहा है कि इस मामले की जांच की जाए। दरअसल उन्होंने जो जिक्र किया है हॉस्पिटल के अंदर हंगामे का जिक्र है और उसमें बता रहे हैं कि chirag paswan की पार्टी के जो छात्र अध्यक्ष हैं सीमंत मीणाल उर्फ प्रिंस पासवान, उन्होंने जो शराब के नशे में कंकड़बाग हॉस्पिटल में हंगामा किया, जहां उनकी मां का इलाज चल रहा था। तो ये बड़ा गंभीर आरोप लगाया है prince raj ने। सियासी अदावत तो सब जानते हैं, चाचा पशुपति कुमार पारस के साथ prince raj अलग हो चुके हैं अपने बड़े भैया से chirag paswan से, और कोई भी सियासी हमला बोलने से चूकते नहीं है। लेकिन ये जो मामला है बिल्कुल अलग तरीके का सामने आया है, जिसमें सीएम नीतीश कुमार से शिकायत करते नजर आ रहे हैं prince raj और कह रहे हैं कि इस मामले की जांच की जानी चाहिए। यानी जो व्यक्ति कह रहा है chirag paswan के हम आदमी हैं, उसके खिलाफ जांच की मांग की है prince raj ने। तो ये बड़ी खबर सामने आई है। और जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि छोटे भाई को अपने बड़े भैया से डर लग रहा है शायद, और इस डर का जिक्र उन्होंने ट्वीट के जरिए किया है और CM Nitish कुमार से सुरक्षा की मांग भी कर दी है। तो बने रहिए, देखते हैं आगे इस मामले में क्या कुछ होता है।